तो है भाई लोग स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में और भाई आज का वीडियो थोड़ा सा लग है क्योंकि आज हमें एक अलग चीज की बात करने वाले हैं और मैं ज्यादा टाइम वेस्ट ने करूँगा क्योंकि छे बच गया है लाइट जाने वाली है तो भाई लीजन है यह अपने पास है एक्शन 4 तो एक्शन 4 के साथ यह जो स्रिफ ट्रांस्मीटर आता है माइक 2 का ही डारेक्ट अटाइच हो जाता है तो अब दूर कॉड़ियो बड़े प्यार से बड़े आराम से रिकाउड कर सकते हैं तो अभी आपको मैं डिजा माइक 2 दिखात सकते हैं कि मैंगनेट से आप यूज़ करना चाहों बागी क्लिप जो नॉर्मली रहती हो क्लिप अवेलिबल है तो अभी जो आप आइफोन 15 का डिरेक्ट आडियो आ रहा है अभी क्या करता हूं मैं इसको पेर कर लेता हूं फिर दिखाता हूं इसका आने वाला इसके साथ तो भाई लोग अभी जो आवाज आ रही है वो आ रही है आपको DJI के माइक 2 ट्रांस्मीटर के साथ जो कि मैंने भी आइफोन के साथ कनेक्ट कर रखा है और I hope audio अच्छा रहा हो तो मुझे ऐसा लगता है कि audio अच्छा आही रहा होगा और audio इसका काफी अच्छा strong suit है स्पैसिफिकेशन मैं नहीं पताने वाला हूँ भाई मैं वस्ट्राइ करने वाला हूँ क्योंकि ब्लुटूथ से आइफोन के साथ कनेक्ट हो जाता है तो भाई काफी अच्छा setup बन जाता है और एक थोड़ा सा दूर वाला शॉट लेकर ट्राइब करेंगे कि भाई द्राइकोशन की हो स्योंके बाइट-खोन वाला इसका आईपोन के साथ आप यूसक्स कर सकथा है डाइच्टि यूडिग ऑ्लिबभा ओके लिए और धी आद यूज करने के लिए लिया है मैंने और इपनी डिस्टेंस पर आडियो आ रहा हुगा क्योंकि मैं लाइन आफ साइड वे हूं और से बड़ा शॉर्ट अड़न दिंग सब्सक्राइब को जरूरत पढ़ने वाला है तो मेरे इसाफ से भाई ऑडियो अच्छा है बाकि इसमें ए अच्छा है क्योंकि कई बार भाई अपन लोग ट्रिप्स पर जाते हैं तो कोई नहीं होता बंदा की ऐसे बाई दूर से शॉट ले पाओ और शॉट लेते तो अडियो नहीं होता है अगर आप अलग से अडियो अलग से शॉट लो तो मैच नहीं करता है तो इस वज़े से म क्लिपना मैंने थोड़ा से क्योंडी देखा तो मुझे ठीक ही लग रहा था भषो हाथ का शेक आरा तो आई थिंग मुझे नगा करना चीह था या तो मुझको इसमें विंड मफ लगाना चीए है तो चलो अभी तो जो हो गया सो हो गया अभी एक बार वीडियो प्लूटूट के थू यह पेर होता है तो हमें कोई रिसीवर लेने की जरूरत नहीं है जो कि बहुत अच्छी चीज है और यह चीज मैं हमेशा से चीव करना चाहता था व्लॉक्स में कई बार क्या होता है कि हाथ में लेके अपनको यूज करना पड़ता है कैमरा और उसमें रख देंगे कैमरे को और माइक कनेट करके इतनी दूर का अच्छे से फुटेज ले सकेंगे और दिकत क्या होता है कि कोई भी जो एक्शन कैमरा होता है वो डारेक्ट सपोर्ट नहीं करता है कि उसके साथ एक वायलेस माइक कनेट कर जाए तो DJI ने यह जो चीज की बहुत अच्छी लगी मुझे और इस वजह से मैंने पर्चेस किया कॉस्ट इसका काफी जाता है करीब 13,000 रुपएस के लिए मुझे पे करना पड़ता है और तो एक बार मैं क्या करता हूं इसका फुटेज रिव्यू कर लेता हूं कि एक्शन फोर के साथ कैसा रहा है मैंने किसी तरह से मुझे लगता नहीं कि ऐसा हो सकता है अगर कर देता तो बहुत अच्छी बात है एक फीचर इसके अंदर बहुत अच्छा है वह इसका इंटरनल ओडियो खुद से रिकॉर्ड करता है तो अगर आपको Bluetooth वाला ओडियो अच्छा नहीं लग रहा तो इसके अंदर पता नहीं क्यों अपने जो आइफोन उसमें अच्छा नहीं आ रहा था बट ऑस्मो एक्शन फोड और यहां पर प्यारा सब बच्चा मिला है जो हाई बोला लोगों को और वाई ने बोला कि वीडियो में लेने का तो मैंने का चोटा बच्चा है तो चोटु का नाम बाई प्यारा बच्चा है तो काफी अच्छा लगता है ऐसे लोग मिलते रहते हैं फाइनल समरी जो है इस वीडियो की मैं आपको बता देता हूं तो भाई हमने इसको टेस्स किया और काफी सई ऑडियो मुझे लगा एक्स्टरनल माइक लगाने से या इसका जो इंटरनल माइक उ और पता नहीं सर्प्राइजिंगली सम्हाव एक्शन फोर के साथ भाई यह माइक बहुत प्यारा वर कर रहा है इसी माइक से आपको भी ऑडियो और से नहीं आ रहा है और मैंने कोई विंड मफ कुछ नहीं यूज किया हुए डारेक्ट आडियो मैं यूज कर रहा हूं इसक है तो भाई मुझे लगता ही आपको लेना चाहिए तो कि सिर्फे ट्रांस्मीटर भाई तेरा काता है इसका पूरा सेट लोग को तो और महंगा आता है तो उस हिसाब से सोच समझ के डिशन लेना कि कॉसली इंवेस्टमेंट है मुझे तो सही लगा बाकी आने वाले वीडिय कर रहे हैं और यूस करने वाले हैं तो अभी क्या करते हैं अभी के लिए इतना ही और मैं आप से मिलता हूं फिर किसी वीडियो फिर किसी दिन गाइस तब तक बाई